हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और आज मैं बात करूंगा कि आयुर्वेदिक मेडिसिन वैज्ञानिक होती है या वैज्ञानिक होती है, साइंटिफिक होती है, अनसाइंटिफिक होती है। मैं किसी तरह की बहस में नहीं पड़ना चाहता, लेकिन मेरा मानना है कि मैं उन लोगों में से कुछ हूँ जो इस प्रश्न का, इस सवाल का जवाब देने के योग्य खुद को समझता हूँ। एक्चुअली जो मेरी एजुकेशन है वो एलोपैथी से है, D pharma plus B pharmacy, यानी मैं एक एलोपैथिक फार्मासिस्ट हूँ। और उसके बाद मैंने 7-8 साल एलोपैथिक मेडिसिन में काम किया है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन और मार्केटिंग में मैंने काम किया है। उसके बाद मैंने अपना आयुर्वेदिक स्टार्टअप शुरू किया था। वो इसलिए नहीं किया था कि आयुर्वेदिक के साथ कोई मेरा ज़्यादा लगाव था या कुछ था, वो इसलिए किया था क्योंकि आयुर्वेदिक में स्टार्टअप करना काफ़ी आसान था, वो कम कॉस्ट से शुरू हो जाता था और उसकी डिमांड बढ़ रही थी, और एलोपैथिक में कंपटीशन भी ज़्यादा था, आयुर्वेदिक में थोड़ा कम था, इसलिए वो रास्ता आसान था। तो और मेरे को उसमें काफ़ी मदद मिली, इसलिए मैंने अपना आयुर्वेदिक स्टार्टअप शुरू किया था। और अब मेरे को काफ़ी टाइम हो चुका है, काफ़ी साल हो गए हैं आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी, अपने स्टार्टअप में भी, तो दोनों का ही मेरे को एक्सपीरियंस है। इस वजह पे मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि इस चीज़ का जवाब देने के लिए मैं थोड़ा कंपेटेबल हूँ, ताकि और थोड़ा मैं दे सकता हूँ इस बारे में जवाब। असल में कोरोना ने एक नई बहस को जन्म दिया है कि आयुर्वेदिक बेटर है या एलोपैथिक बेटर है। अगर मैं अपनी बात करता हूं तो मेरे को लगता है कि दोनों ही अपनी जगह इनकम्प्लीट है, क्योंकि दोनों में ही बहुत सारी कमियां हैं। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बात करता हूं तो प्योरली ये एक बिजनेस है, चाहे वो एलोपैथिक मेडिसिन है चाहे वो आयुर्वेदिक मेडिसिन है। आयुर्वेदिक हॉस्पिटल हो, एलोपैथिक हॉस्पिटल हो, आयुर्वेदिक डॉक्टर हो, एलोपैथिक डॉक्टर हो, चाहे आयुर्वेदिक कंपनी हो, चाहे फार्मास्यूटिकल कंपनी हो, जो भी है वो सब पैसे के लिए काम करते हैं। और ये प्योरली एक बिजनेस है, उनका प्रोफेशन है, उनको उससे पैसे मिलते हैं तो वो ये सब करते हैं। कोई भी पर्सन सेवा के लिए ये नहीं करता, चाहे वो आयुर्वेदिक है चाहे वो एलोपैथिक है। बहुत कुछ पर्सन करते हैं, कुछ इसको सेवा के रूप में भी करते हैं, चैरिटी के तौर पे भी करते हैं, लेकिन वो परसेंटेज बहुत कम है। अगर हम मान के चलते हैं तो 99% चीजें बिजनेस है, केवल 1% चैरिटी के लिए हो सकता है, और उसमें भी मैं श्योर नहीं हूँ। हर कोई बिजनेस है, चाहे वो रिसर्च हो रही है कोरोना पे, वैक्सीन बन रही है, या दिन रात डॉक्टर्स हॉस्पिटल्स में काम कर रहे हैं, या कोई योग गुरु कह के कोरोना की मेडिसिन का दावा कर रहा है, ये सब बिजनेस है। पर ये एक अलग मुद्दा है, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि आयुर्वेदिक मेडिसिन वैज्ञानिक होती है या अवैज्ञानिक होती है। तो अगर सही तौर पे कहूँ तो ये बता पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है कि ये वैज्ञानिक है या अवैज्ञानिक है। यहाँ तक कि ये बता पाना भी मुश्किल हो जाता है कि एलोपैथिक भी वैज्ञानिक है या नहीं है, क्योंकि कोरोना में हमने देखा है कि ज्यादातर एलोपैथिक डॉक्टर भी केवल तुक्कों पे काम कर रहे थे, उनको भी नहीं पता था क्या करना है क्या नहीं करना, कहीं से गाइडेंस आ जाती थी, कहीं से कुछ उनको लगता था तो वो ही वो करने की कोशिश करते थे। तो कोरोना ने उनके मामले में भी थोड़ा सा ये सिद्ध किया है कि वो भी, उनका भी ज्ञान और उनकी भी पद्धति बहुत ही ज़्यादा इनकम्प्लीट है। अभी उनको भी बहुत सारी अभी रिसर्च करने और बहुत ही लंबा रास्ता तय करने की जरूरत है। फिर भी मैं आयुर्वेदिक मेडिसिन को वैज्ञानिक तौर पे तोलने के लिए एलोपैथिक मेडिसिन को ही एक मानक, एक स्टैंडर्ड मान के चल रहा हूँ, क्योंकि वो बहुत हद तक साइंटिफिक चीज़ों पे आधारित होती है। और उसी के बेसिस पे मैं जानना चाहता था कि जो आयुर्वेदिक मेडिसिन है या जड़ी बूटियों से जो इलाज किया जाता है, पेड़ पौधों से जो इलाज किया जाता है, वो वैज्ञानिक तौर पे हम उसको रख सकते हैं या नहीं रख सकते हैं। तो उसके बाद मैंने पाया कि जब जितने भी हम फार्मेसी स्टूडेंट्स होते हैं सबको पता होगा कि हमारे पास एक सब्जेक्ट होता है फार्माकोग्नोसी। और फार्मा, अगर आप फार्मेसी स्टूडेंट हो तो आप समझ जाओगे कि फार्माकोग्नोसी में क्या होता है। अगर आप फार्मेसी से ताल्लुक नहीं रखते तो मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि फार्माकोग्नोसी एक ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, प्राकृतिक स्रोत, चाहे वो पेड़ पौधे हो, जड़ी बूटियां हो, एनिमल्स हो या माइक्रोब्स हो, उनसे नई दवाइयों की खोज की जाती है। और जितने ये नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं उनके फिजिकल, बायोलॉजिकल, केमिकल और बायोकेमिकल प्रॉपर्टीज की स्टडी की जाती है। इसमें एक तरह से बिल्कुल जड़ी बूटियों को बिल्कुल अच्छी तरह से उपयोग किया जाता है। उनके मेडिसिनल, मेनली अगर हम कह सकते हैं कि जो उनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी है उनके बारे में स्टडी की जाती है। अगर बेसिकली हम कहें तो जितनी भी जड़ी बूटियां होती है या एनिमल ओरिजिन या जो उनसे भी प्राकृतिक रिसोर्सेज होती है उनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी पर स्टडी की जाती है। तो जब हम फार्माकोग्नोसी की बात करते हैं तो उसमें पाया जाता है कि जो पेड़ पौधे होते हैं उनमें मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है और उनका हम मेडिसिन के तौर पे यूज कर सकते हैं। और जो ये पेड़ पौधे होते हैं उनमें से ज्यादातर वही होते हैं जो हम आयुर्वेदिक मेडिसिन में भी यूज करते हैं, यूनानी में भी करते हैं। जितने भी जो अल्टरनेटिव मेडिसिन के रिसोर्सेज होते हैं, सिस्टम्स होते हैं, उनमें उन्हीं ज्यादातर पेड़ पौधों का यूज किया जाता है। तो फार्माकोग्नोसी कहीं ना कहीं उनके मेडिसिनल यूजेज को सिद्ध करती है कि उनमें कोई ना कोई मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि फार्माकोग्नोसी के हिसाब से अगर उसके मेडिसिनल प्रॉपर्टी है तो जब हम उसको फार्माकोग्नोसी में यूज करते हैं तो वो मेडिसिनल प्रॉपर्टी अपनी शो करेगी, लेकिन जब उसी हर्ब्स का हम आयुर्वेदिक में या दूसरे अल्टरनेटिव मेडिसिन में यूज करेंगे तो वहां पे वो अपने मेडिसिनल प्रॉपर्टी है, जो मेडिसिनल यूज है वो शो नहीं करेगी। अगर वो वहां पे अपनी मेडिसिनल प्रॉपर्टी और अपने औषधीय गुण वहां पे शो कर रही है तो डेफिनेटली बात है वो सेम हर्ब्स जब हम उसको आयुर्वेदिक में यूज करेंगे तो वहां पे भी वो अपने मेडिसिनल प्रॉपर्टी को शो करेगी। अब मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख दिया है, अब ये सामने वाले पर्सन पे डिपेंड करता है कि वो इसको वैज्ञानिक मानता है, अवैज्ञानिक मानता है। आयुर्वेदिक मेडिसिन वैज्ञानिक है या अवैज्ञानिक है ये तो उस पर्सन पे भी डिपेंड करेगा जो उसका उपयोग कर रहा है। बस मेरे हिसाब से दोनों का ही अपना वजूद है, एलोपैथिक का अपना वजूद है, आयुर्वेदिक का अपना वजूद है। दोनों की जो बहस है वो बेफजूल की है, उसका कोई फायदा नहीं है। इसको लेकर जो झगड़ा हो रहा है या तो वो राजनीतिक है या अपना बिजनेस बचाने के लिए है, क्योंकि एलोपैथिक एसोसिएशन को लगता है कि अगर आयुर्वेदिक की डिमांड बढ़ती है तो कहीं ना कहीं उनकी उपयोगिता या उनका जो हित है, उनकी अहमियत है वो कम हो जाएगी। और बाबा जी को लगता है कि उसके पास एक नया मौका है अपने आप को प्रचार करने का, अपने आप को एलोपैथिक से बड़ा सिद्ध करने का, आयुर्वेदिक को एलोपैथी से बड़ा सिद्ध करने का, ताकि उसकी सेल बढ़ सके। तो दोनों का ही अपना स्वार्थ है यहाँ पे, चाहे वो राजनीतिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे किसी भी वे में हम उसको लगा सकते हैं। तो असल में दोनों की जो बहस है, दोनों की अपनी अहमियत है, दोनों के अपने गुण हैं, दोनों के अपने अवगुण हैं। आप एलोपैथिक से हर चीज को सही नहीं कर सकते, हर डिजीज को ट्रीट नहीं कर सकते। आप आयुर्वेदिक, यूनानी या अल्टरनेटिव मेडिसिन से हर बीमारी को ट्रीट नहीं कर सकते। दोनों ही अपने आप में इनकम्प्लीट है। लेकिन दोनों का ही जब ओरिजिन हुआ था, दोनों ही बने थे, वो मानवता की भलाई के लिए बने थे और दोनों का ही उपयोग मानवता की भलाई के लिए ही होना चाहिए। हो सकता है कि आप क्रॉस पैथी में जाओ, एक दूसरी मेडिसिन को यूज करो, एलोपैथी के साथ आयुर्वेदिक यूज करो या आयुर्वेदिक के साथ एलोपैथिक यूज करो, जो भी करो, हम सबका पर्पज केवल एक है, वो है मानवता की भलाई, और वो ही सबसे मेन मकसद है। कौन अच्छा है, कौन बुरा है, कौन वैज्ञानिक है, कौन अवैज्ञानिक है, यह चीजें मैटर नहीं करती। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.